Welcome dear student to my channel Arkam Alam. Last class हम लोग गैस के पैरामीटर, किस किस पैरामीटर पर गैस डिपेंड करता है उसका हम लोग दो पैरामीटर पढ़ चुके थे, जिसमें पहला पैरामीटर था pressure और दूसरा था वॉल्यूम। आज दो बच गया था, उस पैरामीटर को आज हम लोग पढ़ेंगे। एक होता है Temperature और एक होता है अमाउंट ऑफ गैस। इन दोनों को आज समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। तो समझते हैं Temperature क्या होता है। तो जो एक बॉडी का हॉटनेस और कोल्डनेस बताता है, डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस बताता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Temperature बोलते हैं। मान लेते हैं ये वाला बॉडी है, इस बॉडी के अंदर क्या कुछ अमाउंट ऑफ हीट प्रेजेंट है, ठीक है। हमको पता करना है ये बॉडी कितना डिग्री गर्म है, कितना डिग्री हॉट है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक थर्मोमीटर का जरूरत पड़ेगा हमको। उस थर्मोमीटर से इस बॉडी का Temperature को क्या करेंगे हम लोग, चेक करेंगे। अगर इस बॉडी का Temperature हमको शो कर रहा है 60 डिग्री सेंटीग्रेड, सपोज करते हैं 60 डिग्री सेंटीग्रेड इस बॉडी का Temperature हमको शो कर रहा है, तो इस बॉडी का Temperature कितना हुआ 60 डिग्री सेंटीग्रेड। तो हमको पता चल रहा है कि हाँ ये बॉडी के अंदर क्या होगा, कुछ अमाउंट ऑफ हीट है, लेकिन बहुत ज़्यादा हीट नहीं है, लेकिन हीट है, गर्म है बॉडी, ठीक है। अगर वही इस बॉडी का Temperature थर्मोमीटर में हमको शो करता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड, अगर हमको शो करता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड, तो हमको पता चला कि हाँ बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ हीट है। और ये इतना अमाउंट ऑफ हीट है कि ये वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेंटीग्रेड, उतना अमाउंट ऑफ हीट है, यानी कि बॉडी बहुत गर्म है, ठीक है। अगर इसी बॉडी का Temperature अगर बाद में हम चेक करते हैं जनरल केस में, मान लेते हैं अगर इस बॉडी का Temperature हमको जब हम मेजरमेंट किए, अभी हीट कम है इस बॉडी में, और ये Temperature मेजरमेंट करने पे हमको शो कर रहा है 2 डिग्री सेंटीग्रेड, इस बॉडी का Temperature शो कर रहा है मेरे पास 2 डिग्री सेंटीग्रेड, तो हमको पता चला कि बॉडी ठंडा है, एकदम बहुत ठंडा बॉडी है, एकदम कोल्ड बॉडी है, ठीक है ना। तो Temperature क्या होता है, the degree of hotness, जो एक बॉडी कितना डिग्री गर्म है, एक बॉडी कितना डिग्री गर्म है या कितना डिग्री क्या है ठंडा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Temperature, ठीक है। Temperature को मेजरमेंट किससे करते हैं हम लोग, तो थर्मोमीटर से मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। अब Temperature का यूनिट क्या होता है, 3 यूनिट होता है Temperature का। एक होता है फ़ारेनहाइट, दूसरा होता है केल्विन और एक होता है सेल्सियस। 3 यूनिट होता है Temperature का, फ़ारेनहाइट, केल्विन और सेल्सियस। इन दोनों के बीच, इन तीनों के बीच में रिलेशन भी है, ठीक है। हम लोग देखते हैं इस डायग्राम में समझने की कोशिश करते हैं। इसमें डिग्री सेंटीग्रेड स्केल भी दिया हुआ है और फ़ारेनहाइट स्केल भी दिया हुआ है, दोनों स्केल दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये क्या, ये जो ब्लू कलर का ये शो कर रहा है कि बॉडी क्या है, लो कंडीशन में, यानी बहुत ठंडा कोल्ड बॉडी है। ये सन का जैसे जिस तरह से सन का डायग्राम बना हुआ है तो समझ में आ रहा है बॉडी क्या होगा, गर्म होगा, ठीक है। अच्छा, पता करते हैं कितना Temperature है। एकदम सन है, यहाँ पे सन है, यहाँ पे कुछ कोल्ड बॉडी का डायग्राम बना हुआ है, ठीक है। तो जब इस कोल्ड बॉडी का Temperature अगर हम लोग मेजरमेंट कर रहे हैं तो हमको दिखाई दे रहा है इस थर्मोमीटर के अंदर सेंटीग्रेड स्केल में कि वो Temperature है -4 degree centigrade, -4 degree centigrade, यानी ये बॉडी क्या होगा, सॉरी -4 नहीं -14 डिग्री सेंटीग्रेड, ये -14 डिग्री सेंटीग्रेड शो कर रहा है, तो बॉडी क्या होगा, बहुत ज़्यादा ही ठंडा होगा। और फ़ारेनहाइट स्केल में कितना शो कर रहा होगा, फ़ारेनहाइट स्केल में 4 डिग्री फ़ारेनहाइट शो कर रहा है, तो बॉडी बहुत ज़्यादा ही ठंडा होगा। अगर हम सन का मेजरमेंट करते हैं तो सन का फ़ारेनहाइट में आ रहा है 80 डिग्री फ़ारेनहाइट और डिग्री सेंटीग्रेड में आ रहा है 26 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो बॉडी क्या होगा, गर्म होगा, क्योंकि एज कम्पेयर टू देखते हैं हम लोग जानते हैं -0 डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होता है, वाटर आइस में कन्वर्ट हो जाता है, है ना। अच्छा, अब इन दो जैसा हम लोग को समझ में आ गया होगा अभी Temperature क्या होता है। तो Temperature क्या होता है, जो एक बॉडी का डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस बताता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Temperature, ठीक है। अच्छा, Temperature का यूनिट कितना होता है, तो 3 यूनिट होता है Temperature का, एक होता है फ़ारेनहाइट, दूसरा होता है केल्विन और तीसरा होता है सेल्सियस। अब इन तीनों के बीच में रिलेशन पता होना चाहिए, क्योंकि न्यूमेरिकल जब हम लोग बनाएंगे तो वहाँ पे जनरली कन्वर्ट करने आना चाहिए, डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में कन्वर्ट करें कैसे करेंगे। फ़ारेनहाइट का बहुत कम केस आता है, जनरली ज़्यादातर केल्विन और डिग्री सेंटीग्रेड इसी में यूज़ होगा, ठीक है। अगर हमको सेंटीग्रेड में दिया हुआ है बॉडी का Temperature और उस Temperature को हमको फ़ारेनहाइट स्केल में फाइंड करना है, तो उसके बीच उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये रिलेशन यूज़ करेंगे, C/5 equal to ये C/5 is equal to F minus 32/9। अभी हम लोग न्यूमेरिकल देखेंगे तो समझ जाएंगे कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये रिलेशन है, अगर हमको सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है तो C/5 equal to F minus 32/9, इस रिलेशन को हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर बॉडी का Temperature केल्विन में दिया हुआ है और हमको सॉरी अगर बॉडी का Temperature डिग्री सेंटीग्रेड में दिया हुआ है और हमको केल्विन में पता करना है तो हम लोग इस फॉर्मूला को यूज़ करेंगे। टी केल्विन में जो Temperature चाहिए उसको क्या करेंगे हम लोग 273 से डिग्री सेंटीग्रेड वाले Temperature को ऐड कर देंगे तो हम लोग को केल्विन का Temperature, केल्विन स्केल में कितना Temperature होगा पता चल जाएगा। तो इन दोनों रिलेशन को हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं और क्वेश्चन न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के तरह से समझते हैं। अच्छा ठीक है, तो देखते हैं हम लोग कैसे क्वेश्चन कैसे कन्वर्ट कर लेंगे हम लोग एक स्केल में जो Temperature है उसको दूसरे स्केल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो हम लोग देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कन्वर्ट करना है हमको 95 डिग्री सेंटीग्रेड को, 95 डिग्री सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट स्केल में कन्वर्ट करना है। तो हम लोग को रिलेशन पता है अच्छे से, C/5 जो होता है वो F minus 32/9 होता है रिलेशन कन्वर्ट करने के लिए। तो हम लोग यूज़ करते हैं C/5 equal to F minus 32/9। तो हमको सेंटीग्रेड स्केल में Temperature दिया हुआ है 95, तो C के जगह पे हम लोग 95 पुट कर देंगे। फ़ारेनहाइट स्केल में पता करना है तो फ़ारेनहाइट को वैसे रखेंगे F minus 32/9। अच्छा, अब ये 5 के टेबल से 95 कट जाएगा, है ना, कितना बार में कटेगा, तो 5 1 जा 5, 5 1 जा 5, और 5 9 जा 45, तो 9 बाय में ये क्या होगा, कट जाएगा इस तरह से 19 बाय में, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, 9 जो होगा वो 19 से मल्टीप्लाई हो जाएगा और इधर क्या बचेगा, F minus 32 बच जाएगा। अच्छा, 19 इंटू 9 कितना होगा, 171 और F minus 32 वैसे ही रहेगा। अच्छा, अब उसको क्या करेंगे, उठा के F minus 32 को, ये 32 को उठा के क्या करेंगे, माइनस 32 को उठा के इधर लेके आएंगे तो क्या होगा, वो पॉजिटिव बन जाएगा। तो क्या होगा, 171 plus 32 is equal to F Fahrenheit scale. अच्छा, अब जब 171 और 32 को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 213 और 3 7 3 10 0 1 कैरी 1, तो कितना आएगा 203। तो फ़ारेनहाइट स्केल में कितना आएगा Temperature, 203 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। तो 95 degree centigrade temperature centigrade scale में 95 डिग्री था और फ़ारेनहाइट स्केल में 95 डिग्री सेंटीग्रेड कितना हो गया, 203 डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया। तो इस तरह से हम लोग कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या करना है, इसमें कन्वर्ट करना है 10 डिग्री सेंटीग्रेड को किसमें, केल्विन स्केल में कन्वर्ट करना है। 10 डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन स्केल में कन्वर्ट करना है। तो हम लोग को रिलेशन पता है टी के केल्विन में अगर हमको कन्वर्ट करना है तो फॉर्मूला आता है टी डिग्री सेंटीग्रेड, जो डिग्री सेंटीग्रेड में Temperature दिया हुआ है उसमें हम लोग 273 को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। ये मेरा रिलेशन है, ठीक है। तो हमको डिग्री सेंटीग्रेड में कितना दिया हुआ है Temperature, 10 डिग्री सेंटीग्रेड दिया हुआ है ना, तो 10 degree T degree centigrade, centigrade में जो Temperature दिया हुआ है उसको यहाँ पे पुट कर देंगे। तो कितना दिया हुआ है, 10 दिया हुआ, तो 10 पुट कर दिया यहाँ पे हम लोग, और 273 उसमें ऐड कर देना है, 273 प्लस 10 कितना हो गया, 283। तो 10 डिग्री सेंटीग्रेड केल्विन स्केल में कितना Temperature होता है, 10 डिग्री जो है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड यानी सेंटीग्रेड स्केल में जो Temperature मेरा 10 है वो केल्विन स्केल में वो Temperature कितना हो जाएगा, तो केल्विन स्केल में वाला Temperature जो होगा, केल्विन स्केल में वो Temperature हो जाएगा 283 केल्विन। उसमें क्या करेंगे, 273 जो डिग्री सेंटीग्रेड में Temperature दिया हुआ है उसमें 273 ऐड कर देंगे, तो हम लोग को पता चल जाएगा केल्विन स्केल में कितना Temperature है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या तीसरा क्वेश्चन दिया, कन्वर्ट 300 केल्विन, 300 केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना। वहाँ पे क्या था, यहाँ पे था डिग्री सेंटीग्रेड वाले Temperature को केल्विन स्केल में Temperature को कन्वर्ट करना है। यहाँ पे उल्टा दिया हुआ है, यहाँ पे केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना है। तो फिर हम वही रिलेशन यूज करेंगे जो हम लोग पढ़े हैं। टी Temperature जो होगा वो केल्विन स्केल में वो बराबर होता है Temperature डिग्री सेंटीग्रेड में और प्लस 273 ऐड करने पर, ठीक है। केल्विन स्केल में Temperature कितना दिया हुआ है, 300, तो पुट कर दिए हम लोग 300 यहाँ पे, ठीक है। डिग्री सेंटीग्रेड में हमको फाइंड करना तो वैसे रखेंगे हम लोग T degree centigrade plus 273। अब 273 को क्या करेंगे हम लोग, उठा के यहाँ लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, वो माइनस हो जाएगा, है ना। 300 माइनस, क्योंकि ये प्लस में था, 300 minus 273 equal to T degree centigrade बच जाएगा। अब 300 में से जब हम 273 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, 27। तो टी डिग्री सेंटीग्रेड यानी सेंटीग्रेड स्केल में वो Temperature 27 डिग्री सेंटीग्रेड था। केल्विन स्केल में वो Temperature अगर 300 केल्विन है तो सेंटीग्रेड स्केल में वो Temperature कितना हो गया, 27 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। अब हमको फ़ारेनहाइट में भी चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, सी बाई जो रिलेशन था C by 5 फ़ारेनहाइट में अगर चाहिए तो हम लोग ये वाला रिलेशन यूज़ कर लेंगे, C by 5 is equal to F minus 32 by F minus 32 by 9। तो ये वाला रिलेशन को हम लोग क्या करेंगे, यूज़ करके बना सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं फ़ारेनहाइट में भी, है ना। तो जैसे हम लोग ये वाला क्वेश्चन किए थे उस तरह से हम लोग क्या करते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग समझने की कोशिश करते हैं मास, गैस के मास को किस में मेजरमेंट करते हैं। जनरली हम लोग मोल में मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। तो समझते हैं मोल क्या होता है और ये समझते हैं अमाउंट ऑफ गैस, है ना। गैस के मास को हम लोग मोल में मेजरमेंट करते हैं, ठीक है। हर केस में, ज़्यादातर केस में हम लोग देखेंगे मोल में दिया हुआ होगा, अगर नहीं दिया हुआ होगा मोल में गैस के मास को तो हम लोग मोल में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वो सब हम लोग अभी समझेंगे कैसे करेंगे कन्वर्ट। तो अमाउंट ऑफ गैस, जो गैस का अमाउंट होता है उसको ज़्यादातर केस में हम लोग मोल में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अच्छा, तो 1 मोल कोई भी सब्सटेंस का, अगर हम बोल लेते हैं 1 mole of chalk, अगर हम बोल लेते हैं 1 मोल चौक है मेरे पास, इसका मतलब क्या हुआ, 1 मोल चौक, इसका मतलब है कि उस 1 मोल चौक के अंदर कितना चौक होगा प्रेजेंट। 1 मोल चौक, इसका मतलब है 6.022 10 to the power 23, इतना चौक है मेरे पास, ठीक है। अगर हम बोल दिया 1 मोल बैग, तो इसका मतलब 6.022 10 to the power 23 इतना बैग है मेरे पास। 1 mole electric, 1 mole CFL bulb, इसका मतलब 6.022 10 to the power 23 इतना बल्ब है मेरे पास। बात समझ में आ रहा है? तो इस तरह से हम लोग 1 मोल को रिप्रेजेंट करते हैं। 1 मोल जो होता है कोई भी सब्सटेंस का 1 मोल, वो 6.022 10 to the power 23 इतना पार्टिकल कंटेन करके रखेगा अपने पास, ठीक है। 6.022 और 10 टू पावर 23 उसको हम लोग Na से डिनोट करते हैं। Na कहीं पे लिखा हुआ होगा तो उसका मतलब भी 6.022 10 टू पावर 23 ये लिखा हो, इसका मतलब ये है। Na को हम लोग बोलते हैं एवोगैड्रो नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ये 6.022 10 टू पावर 23 है ना, इसको एवोगैड्रो नंबर बोलते हैं। और डिनोट Na का मतलब भी यही है, कहीं कहीं पे शॉर्ट फॉर्म में Na लिख दिया जाता है तो इसका मतलब भी वही है, 6.022 10 टू पावर 23, ठीक है। मान लेते हैं कोई गैस है, ऑक्सीजन गैस। अब कोई बोल दिया तुम्हें पास, किसी के पास 1 मोल ऑक्सीजन गैस है, तो 1 मोल ऑक्सीजन गैस इसका मतलब हो गया उसके अंदर जो पार्टिकल है, 1 मोल ऑक्सीजन गैस के अंदर जो ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल्स होगा वो होगा 6.022 10 टू का पावर 23। तो 1 मोल ऑफ एनी गैस, कोई भी गैस का 1 मोल कितना मॉलिक्यूल कंटेन करेगा वो अपना 6.022 10 टू का पावर 23 इतना मॉलिक्यूल्स उस वो गैस कंटेन करके रखेगा अपने अंदर। एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, मान लेते हैं 2 ग्राम हाइड्रोजन गैस है मेरे पास, 2 ग्राम हाइड्रोजन गैस, ठीक है। इसको हम लोग मोल में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं, समझते हैं कैसे मोल में कन्वर्ट करेंगे। लोअर क्लास, क्लास 9 में हम लोग मोलर मास ये सब समझे होंगे, है ना। तो हाइड्रोजन का जो मोलर मास होता है हाइड्रोजन का जो मोलर मास होता है वो कितना होता है, हाइड्रोजन का मोलर मास होता है 1। हाइड्रोजन के एक एटम का, हाइड्रोजन के एक एटम का मोलर मास कितना होता है 1। तो हाइड्रोजन जो है वो क्या है H2। Hydrogen यहाँ पे मॉलिक्यूल के फॉर्म में है, तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल हाइड्रोजन के दो एटम से मिलकर बना होगा, है ना। तो हाइड्रोजन का मोलर मास कितना हो जाएगा, मोलर मास जो होगा हाइड्रोजन का वो हो जाएगा यहाँ पे 2 होगा, 2 × 1। एक एटम का कितना मोलर मास है, एक एटम का मोलर मास है 1। तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर हाइड्रोजन का दो एटम है, तो कितना हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का मोलर मास कितना हो गया, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का मोलर मास हो गया 2, ठीक है। ये 2 ग्राम हाइड्रोजन दिया हुआ है, तो 2 ग्राम जो ये दिया हुआ है 2 ग्राम, ये वाला क्या है, गिवन मास है, इसको हम लोग W से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये और H2 ये जो 2 निकाले हम लोग, 1 मोलर मास हो गया हाइड्रोजन एटम का, तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का जो हो गया मोलर मास वो हो गया 2 क्या ग्राम पर मोल, मोलर मास का यूनिट होता है ग्राम पर मोल, एन से हम लोग मोल को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मोल का फॉर्मूला क्या होता है, मोल का फॉर्मूला होता है given mass by molar mass. तो 2 ग्राम हाइड्रोजन दिया हुआ है, 2 ग्राम यहाँ पे क्या है गिवन मास है। अब मोलर मास हम लोग कैसे किए, इस तरह से निकालनी है, 2 × 1 2 ग्राम पर मोल जो आएगा मेरा वो क्या आया, वो मेरा मोलर मास आया। तो हम लोग मोल में इसको कन्वर्ट करते हैं, कैसे करेंगे, given mass by molar mass. Given mass कितना दिया हुआ, गिवन मास है मेरा 2, मोलर मास कितना आया, मोलर मास भी आया कितना मेरा 2, क्योंकि हाइड्रोजन का बात कर रहे हैं हम लोग। अब ये 2 1 ज़ा 2 कट जाएगा, तो कितना आया मेरा 1 आया। तो 1 क्या है मेरा ए 1 मोल, तो हाइड्रोजन कितना मोल आया, हाइड्रोजन 1 मोल आया। तो इसका मतलब क्या है, एक मोल हाइड्रोजन, एक मोल हाइड्रोजन के अंदर जो हाइड्रोजन का जो मॉलिक्यूल्स होगा वो होगा 6.022 10 to the power 23, इतना हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स होगा एक मोल हाइड्रोजन के अंदर। ये बात है। Na का मतलब समझ में आ गया होगा। अच्छा, तो Na का मतलब क्या होता है 6.022 10 to the power 23, ठीक है। मोल का फॉर्मूला क्या होता है, मोल में कन्वर्ट करना है तो given mass by molar mass, ये इस फॉर्मूला को यूज करके हम लोग मोल में कन्वर्ट करेंगे। जैसे इस एग्जांपल को देख के कुछ समझ में आया होगा। अभी हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे, दो क्वेश्चन करेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। तो मोल का फॉर्मूला याद रखना, given mass by molar mass, इससे हम लोग कन्वर्ट करेंगे मोल में। अच्छा, तो यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है calculate the number of moles present in 14 gram of nitrogen. 14 gram nitrogen में कितना मोल होगा और 64 ग्राम ऑक्सीजन कितना मोल होगा, इसको हम लोग को कन्वर्ट करना है मोल के अंदर, ठीक है। तो मोलर मास नाइट्रोजन का दिया हुआ है, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल के अंदर नाइट्रोजन के 1 एटम का मोलर मास है 14, ठीक है। तो नाइट्रोजन मॉलिक्यूल कितना एटम से मिलकर बना हुआ है, नाइट्रोजन के 2 एटम से मिलकर नाइट्रोजन मॉलिक्यूल बना हुआ है।
ठीक है। उसी तरह से ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन भी क्या है, डायटोमिक मॉलिक्यूल है ना, डायटोमिक गैस है सॉरी, ठीक है। तो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के दो एटम से मिलकर बना हुआ है, है ना। तो ऑक्सीजन के एक एटम का जो मोलर मास है वो है 16, तो हम लोग कन्वर्ट करते हैं 14 ग्राम नाइट्रोजन का पहले कन्वर्ट करते हैं। तो मोल का फॉर्मूला पता है हमको, given mass by molar mass. 14 gram हमको गिवन मास दिया हुआ है, गिवन मास कितना 14 ग्राम दिया हुआ है। मोलर मास निकालेंगे कैसे, नाइट्रोजन के एक एटम का मोलर मास होता है कितना 14, नाइट्रोजन कितना, नाइट्रोजन का कितना एटम है नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल्स में, दो एटम है नाइट्रोजन का, तो कितना हो जाएगा मोलर मास नाइट्रोजन का, उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 14 2 ज़ा 28 ग्राम पर मोल, इतना मोलर मास आ गया किसका, नाइट्रोजन का। गिवन मास आ गया 14। अब मोल का फॉर्मूला होता है given mass by molar mass, given mass कितना है 14, अब मोलर मास कितना आ गया 28, अब 14 2 ज़ा 28, ये क्या होगा कट जाएगा तो 1/2, 1/2 कितना होता है 0.5 मोल। तो 14 ग्राम नाइट्रोजन 0.5 मोल के बराबर है। इस तरह से हम लोग कन्वर्ट किए। दूसरा क्वेश्चन क्या है, 64 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन, इसको कन्वर्ट करते हैं। तो गिवन मास कितना दिया हुआ है 64 ग्राम, ऑक्सीजन का गिवन मास कितना है 64 ग्राम दिया हुआ है। अब मोलर मास कैसे निकालेंगे, ऑक्सीजन का जो मोलर मास होता है वो कितना होता है 16 होता है। यहाँ पे अभी हम देखें ऑक्सीजन का मोलर मास 16 होता है। तो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के दो एटम से मिलकर बना होगा, है ना। तो एक मॉलिक्यूल का मोलर मास दिया हुआ है 16, सॉरी एक एटम का मोलर मास दिया हुआ, एक एटम का मोलर मास दिया हुआ है 16। तो एक मॉलिक्यूल के अंदर दो एटम प्रेजेंट है ऑक्सीजन का, तो उसका मोलर मास क्या होगा, 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 32 ग्राम पर मोल। तो ऑक्सीजन के एक मॉलिक्यूल का जो मोलर मास आता है वो होता है 32 ग्राम पर मोल, ठीक है। अब इसको मोल में कन्वर्ट करते हैं तो मोल का फॉर्मूला होता है given mass by molar mass. Given mass कितना है 64 ग्राम, 64 लिख दिए। मोलर मास कितना है 32 आया, अब 32 2 बाय में कितना आएगा 64, ये कट जाएगा तो कितना आ गया 64 ग्राम, 64 ग्राम ऑक्सीजन मोल के यूनिट में कितना आया 2 मोल आया, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। हम practice sheet डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा क्वेश्चन सब। तो हम लोग आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बॉयल्स लॉ उसको समझेंगे अच्छे से, प्रैक्टिस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम के साथ समझेंगे, ग्राफिकल मेथड वो सब समझेंगे, ठीक है। तो इसको, इस लेक्चर को अच्छे से समझिए, नोट्स बना लीजिए इसका अच्छे से, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग यहीं तक रखते हैं। अगर आपको अच्छा लगा ये लेक्चर तो दोस्त लोग में शेयर कीजिए, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, फिर जैसे हम नया लेक्चर अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।